आज हम बनाएंगे करवा चौथ स्पेशल एकदम खस्ता करारी मीठी मठड़ी। मीठी और फीकी मठड़ी को करवा चौथ पर बनाया जाता है सरगी के लिए। तो चलिए मीठी मठड़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी मैदा। यहाँ मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है। अगर आप आटे और गुड़ से मठड़ी बनाना चाहते हैं तो उसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर डाली है, आप देख सकते हैं। तो मैदे को सबसे पहले एक बार अच्छे से छान लीजिएगा। और अगर आप यही मठड़ी आटे से बनाना चाहते हैं तो मैदे की जगह आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अगर आपके पास नाप वाला कप है तो उस कप को भर के एक कप डाल लीजिएगा मैदे का। मैदे को छानने के बाद में इसमें हमें डालना है घी। घी को हल्का सा गर्म करके डालेंगे। यहाँ मैंने खाने वाली चम्मच के नाप से पाँच चम्मच भर के इसमें घी डाल दिया है। घी डालने के बाद में घी को आटे के साथ बिल्कुल अच्छे से हाथों से मसलते हुए मिक्स कर देना है। इतने मैदे के लिए पाँच चम्मच घी काफ़ी होता है, लेकिन एक बार मिक्स करने के बाद में इस तरह से हमें मुट्ठी बांध कर देख लेना है। अगर मुट्ठी बंध रही है तो समझ जाइएगा हमने जो घी डाला है वो बिल्कुल सही मात्रा में डाला है। अब इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। हमें इसका एकदम टाइट आटा लगाकर तैयार कर लेना है। और मैंने इसमें नॉर्मल पानी का इस्तेमाल किया है, पानी को गर्म भी नहीं करना है, बिल्कुल नॉर्मल पानी लेकर ही आटा गूंदिएगा। आपको अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये देखिए हमने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बिल्कुल टाइट आटा लगाकर तैयार कर लिया है। एक बार आटे को हमें बढ़िया तरीके से गूंद लेना है ताकि आटा अच्छे से चिकना हो जाए। आटा गूंदने के बाद में एक बार आप देख लीजिए, इतना टाइट हमें इसका आटा लगाकर तैयार कर लेना है। एकदम टाइट आटा लगाया है मैंने ताकि जब मैं इसे बेलूँ तो इसमें मुझे सूखे आटे की ज़रूरत ना पड़े। अब आटे को हमें इस तरह से छोटा-छोटा तोड़ लेना है क्योंकि हमें इसकी पूरी जितनी लोई बनाकर तैयार करनी है। तो सारे आटे को तोड़कर एक बोल में रख लेंगे। अब इस आटे में से हमें थोड़ा सा आटा ले लेना है और इसकी हमें एकदम चिकनी लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। जैसे हम पूरी बेलते हैं बस वैसे ही इसकी लोई बनाकर हमें तैयार कर लेनी है। तो देखिए लोई बनकर तैयार हो गई है। अब हमें इसे बेलना है। जब हम इसे बेलेंगे तो इसका हमें ध्यान रखना है कि पूरी जो होती है उससे थोड़ा सा पतला बेलना है और पूरी की शेप में ही बड़ा बेल कर तैयार करना है, ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, बस जितनी पूरी होती है उतना इसे बेल कर तैयार कर लेना है। ये देखिए इतना पतला हमें इसे बेल कर तैयार कर लेना है। और देखिए आटा मैंने बिल्कुल अच्छे से टाइट लगाया था, इसलिए मैंने इसमें सूखे आटे का इस्तेमाल नहीं किया है बेलते टाइम।
अगर आपको ज़रूरत लगे और बेलते टाइम आटा चिपकने लग जाए तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा डाल लीजिएगा सूखा, और तब बेलिएगा। जैसे रोटी बेलते हैं वैसे उसी तरह से मैदा लगाकर इसको बेल लीजिएगा। इसको बेलने के बाद में कांटे या चाकू की सहायता से इस तरह से दोनों साइड हम इसमें छेद कर देंगे। ऐसा करने से ये होगा कि जब हम इसे तेल में तलेंगे तो ये पूरियों की तरह फूलेगी नहीं और एकदम खस्ता बनेगी। तो दोनों साइड हमें मठड़ी में होल कर देने हैं और बाकी की मठड़ी भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब इसे चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा इसमें आटे का टुकड़ा डालकर हम चेक करेंगे और देखिए आटे में जो है ना बबल्स आने लग गए हैं। थोड़े ही बबल्स आए हैं क्योंकि तेल है ना ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं है, हल्का गर्म है। बस इतना ही गर्म हमें इसके लिए तेल चाहिए, ज़्यादा तेज़ गर्म तेल नहीं चाहिए। अब एक एक करके हमें इसमें मठड़ी डालनी है। पहले हम एक मठड़ी डालेंगे और जब मठड़ी ऊपर की तरफ तैर के आएगी तभी हम इसे पलटेंगे। और इनको फ्राई करते टाइम आपको ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। तो देखिए मठड़ी ऊपर की तरफ आ गई है तेल में, अब इसे पलट देते हैं। तो इस मठड़ी को हमने पलट दिया है। इसके बाद हमें इसमें दूसरी मठड़ी डाल देनी है। उसको भी हमें ऐसे ही करना है, जब वो तैर के ऊपर की तरफ आने लग जाएगी तेल में तब हम उसे पलटेंगे। जितनी जगह हो कढ़ाई में और जितनी मठड़ी तेल में आसानी से आ जाए आप उतनी एक बार में डाल सकते हैं। और उनको अलटते पलटते हुए गोल्डन कलर आने तक हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और ये देखिए थोड़ी देर इनको फ्राई करने के बाद में ये बिल्कुल अच्छे से खस्ता हो गई है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और इनका कलर देखिए इस तरह से अगर कलर आने लग जाएगा तभी आप इन्हें निकालिएगा। और बाकी की सारी मठड़ी भी हम इसी तरह से तेल में तलकर निकाल लेंगे। आप अगर पूजा में फीकी मठड़ी का इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारी फीकी मठड़ी भी बनकर तैयार होगी, लेकिन आज मैं मीठी मठड़ी बना रही हूँ। तो चलिए इसके लिए अब हम चाशनी बनाते हैं। जिस कटोरी के नाप से मैंने मैदा लिया था उसी कटोरी के नाप से मैंने एक कटोरी भर के यहाँ चीनी ली है। अब हम इसमें एक चौथाई हिस्सा कटोरी का पानी डाल देंगे, आधी नहीं आधी से भी कम हमें पानी का इस्तेमाल करना है। और इसको बिल्कुल अच्छे से अब मिक्स करते हुए हमें चीनी के घुलने तक पकाना है। मठड़ी या बर्फ़ी बनाने के लिए जब भी आप चाशनी बनाएं तो चीनी के घुलने तक उसे लगातार चलाते हुए ही पकाना है, क्योंकि हम अगर इसे चलाते हुए नहीं पकाएंगे तो चीनी जो है तले में चिपक जाएगी और जल जाएगी। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है ताकि हाई फ्लेम पर जल्दी से चीनी मेल्ट हो जाए और चाशनी बनकर तैयार हो जाए। तो देखिए लगातार चलाते हुए चीनी बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसमें इस तरह से बबल्स बनने लग गए हैं। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर देना है।
मीडियम फ्लेम करने के बाद में इसे हमें दो तीन मिनट इसी तरह से लगातार चलाते हुए पका लेना है। चाशनी को हमें थोड़ा सा और गाढ़ा करना है। जब ये साइड साइड से सूखने लग जाएगी तब हम इसमें मठड़ी डालेंगे। तो देखिए थोड़ी देर पकाने के बाद में चाशनी अच्छे से पक गई है और ये देखिए साइड साइड से थोड़ी सी सूखी सूखी सी दिखाई दे रही होगी। तो अब हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देना है। अब हम इसमें डालेंगे मठड़ी।
एक साथ इसमें मैंने तीन चार मठड़ी डाल दी है और मठड़ी डालने के बाद में इन्हें पलट देंगे ताकि चीनी जो है सारी मठड़ियों पर बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए। इस तरह से हमें इसे पलट देना है। मठड़ी के दोनों साइड चाशनी अच्छे से चिपक जाएगी तो हम इन्हें निकाल लेंगे और बाकी की मठड़ियों में भी हम इसी तरह से दोनों तरफ चाशनी लगा देंगे। तो ये हमारी मैदे की चाशनी वाली मठड़ी बनकर तैयार हो गई है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.